गूड मानिंग श्टूडेंट आज हम क्या पढ़ेंगे अभी साइन्स पढ़ेंगे ठीके बच्चे मैंने आप लोग क्या पढ़ाई थी उस दिन बार्ष नेम है ना बार्ष अंडर इंसेट्स नेम काल मैंने इंसेट्स नेम पढ़ाई थी और बोले थी याद करने के लिए बोड़ पर लिखी थी आप लोग साइन्स वेली कॉपी में लिखती है है ना मुझे पता है लिख दियाओंगे तो याद करना इंसेट्स नेम और यह क्या है बार्ष नेम चिडियों के नाम मैंने बोला था लिखने के लिए कॉपी में ठीक है याद भी करना कितना साइन्स ठीक है यह तो हो गया तो उसके बाद आज हम क्या करेंगे यह जो कोस्टिन एंसर ठीक है यह कोस्टिन नमबर ए मैज दबार्ष ओइच देयार नेम्स यह पीजन है यह क्रो है और डॉक यह पेरट ठीक है इसमें नीचे नाम लिखा हुआ है क्रो है सी आर ओ डबलु क्रो क्रो मीन्स कववा है ना तो हम मैचिन करेंगे यह क्या है पेरट पी ए डबल आर आर वो दी पेरट यह है पेरट है तो मैचिन करना मिला आगे है यह क्या है पी आ, गी औ, ओ, एड़ एगु अ पीजल यह है दक की चित्र हम इसाफ एसको मिलाएंगे जाफ ड बढ़क किस एक है में यह पिजन को पिजन कटर है वो मिलाएंगे कुछ यह क्या है, पीजन, कब उत्तर है ना पीजन मींज, तो मिलाएंगे, बागे रहें गया, डग, यह है बतक, डग मींज, ठीक है, मिलाएंगे, मैचिंग करने, यह इस तरह आप लोग मैचिंग करना, ठीक है, उसके बाद बचे देखो, question number B, question number B, क्या लिखा है, feel in the missing alphabet, ठीक है, यह question, दखबी में one question है, यह क्या aunt है, A लिखा है, T लिखा है, capital letter लिखा है, यहाँ आप लोग capital letter में book भरना, small letter नहीं लिखिना, aunt, A, N, T, aunt, N लिखिना, capital letter N, बढ़ा लोग, small letter N, नहीं लिखिना, केपिटाल में capital भरना, small में small भरना, ठीक है, दख़ए, capital A, capital N, capital T, aunt, aunt means, JT, B में two number, K, I, W, I, Q, capital K, capital I, capital W, capital I, Q, B, पुसके बाद question number three, B का, eagle का, E, A, G, L, E, eagle, capital letter लिखा है सब, A, B, G, B, E, B, तो हम capital में इसको भरना, capital letter लिखेंगे, small letter नहीं लिखेंगे, बच्छे, ठीक है, E, A, G, L, E, eagle, question number four, P, A, double R, O, T, parrot, parrot means, तो, ता, double R, जो लिखोगे, वो लिखोगे, तो capital letter लिखेंगे, ठीक है, Q, question number five, B का, A, S, P, A, double R, O, W, sparrow, इसलिए मैंने कहा था बच्छे, इंसेट्स नेम, बार्स नेम, सारा याद करना, हा, याद करोगे, तब लिख पाओगे, यह भी मैं paper में दूँगी, ठीक है, ऐसे भी paper में, हा, तब question नहीं याद करोगे, अनसार, तो question नहीं आएगा, पढ़ने पाओगे, पढ़ना भी शिखोगे, याद करना भी शिखोगे, तब जाके कर पाओगे, ठीक है, पैपर में लिख पाओगे, हा, आँट की spelling याद ने, आँट की स्टिटी है, यह तो इंसेट्स नेम आएगा, है ना, वाटर एनिमल्स भी और डोमेस्टिक एनिमल्स भी सारा याद करना ज़रूरी है, लिखिना जितना ज़रूरी है, याद करना उतना भी ज़रूरी है, है ना, बच्चे, देखो, उसके बाद, ओराल कोस्टेन्स, ओराल कोस्टेन्स, आप लोग को में लिख की दोंगी, काल, यह question answer के लिए अलग देनी है यह जो A और B आप लोग बुक में उफर लेना इसको copy में करना copy में लिखने के लिए मैं copy में लिखकी बता दूंगी कैसे आप लोग करोगा सिर्फ जानने के लिए मैं थोड़ा होगा समझा देती हुआ question number one name any five bars बार्स मिन चिडिया five bars name जो तुम्हीजी है आसाल लगे जो तुम्ही याद है जैसे कि छोटा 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 crow है डक है स्वान है आउल है है हैं कोक चोटा छोटा छोटा spelling है पीजन पेरट पीकक तो यह सब आप five उसमें से लिखिना what helps the bird to fly the fly means उडने के लिए help means कौन मदद करता है चिडियों को पक है पॉंक को इंगलिस में क्या कहते है wings क्या कहते है wings है ना मैं लिख्की दिखा दूंगे आप लोग तब लिखिना है शिरिफ समझा रही हूं समझना ठीक है what helps the bird to eat its food food means खाना it means खान वार्ष चिडियों help means मदद करता है खाना खाना के लिए चिडियों को क्या मदद करता है चोंच देखो यह है चोंच है ना इसको क्या कहते है बिख्य वो खाना खाते है ठीक है where do bars lay their eggs कहां चिडिया legs अंडा देते हैं कहां nest कहां घोसला नेस्ट मीन्स घोसला ठीक है अंडा देते है name to bars who is cannot fly जो उड़ नहीं सकता है जो उड़ नहीं पाता है वो दोनों चिडियों के नाम हम लिखेंगे डोनट फ्ला घो उड़ नहीं पाता है दोनों कोन कोन नहीं उड़ पाता है यह क यह मुण नहीं उड़ पाता है यह न' और एक ostris भी नहीं, वो खुबते दोडता है, चलता है, लेकिन उड़ नहीं पाता है, ठीक है, ये दो ostris और M, ठीक है, ये दो उड़ नहीं पाता है, नट लिखा है, cannot fly, उड़ नहीं पाता है, ठीक है, उसके बाद question number 6, name two words which can swim, स्वी मीन तेहलना, कोन दो चिडियां जो तेहलता है, कोन है पानी में तेहलता है, एक duck है और एक स्वान है, ठीक है, यहाँ है नहीं, बस्ते, duck और swan, ठीक है, पानी में तेहलता है, ठीक है, डी उसके है, डक और desenvol, अब लोग एन स्वाल, स्वाल मिन्स हांस, ये दोनों पानी में तहलते हैं, ठीके? ये आप लोग में ने अभी समझा दिया, थोड़ा समझ जाना, और मैं पोस्चिनेंचार कपी में करके, पैज में करके, आप लोग के पास भैजूंगी, फिर दुबारा भी समझाओंगी, ठ ठीके? अभी ये नहीं करना क्वस्चिनेंचार, सिरे बुक भरनाई में चेंग, और ये फेलिंदग लेंक्स, ठीके बस्चे? जब मझे टार मिलेगा, मैं करूँगी, ठीके? ठीके? ठीके बस्चे? ठेंक्यू बस्चे, गुड मानिंग बस्चे, ठेंक्यू